देश दुनिय की छोटी बड़ी खबरों के साथ राशनाइतिक और मनरंचन की सारी खबरे देखिए सिर्फ खटपट न्यूस पर हमारे चैनल को सबस्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें साथी साथ वेल आइकोन दबाना ना भूले खटपट न्यूस खबरे थोड़ा हट के चाथिसकड के दुर्ग जिले में एक बड़ी सेक्स रैकेट का भांडा फोड हुआ है रैकेट भिलाई के तालपुरी स्तेथ पोश कॉलोनी में संचालित हो रहा था पुलिस ने यहाँ चापा मार कर कई संधिक्त जोडों को गिरफतार किया है सभी से थाने में पूस्तात की जारी है दुर्ग SP सुलब कुमार सिनहा को सूचना मिली थी कि भिलाई नगर थाना शेत्र अंतरगत पारिजात कॉलिनी में कुछ लोग फ्लैट्स लेकर वहां संधिक धालत में रह रहे SP ने ASP संचे धुरूफ के नेत्वित में 15 थाना प्रभारियों को बुला कर एक टीम तयार की किसी को भी या नहीं बताया गया कि उन्हें कहां चापा मारी करना है इसके बार टीम रविवार सुबह 4 बजे सीधे कॉलिनी पहुंची और वहां दबीश दी सभी थाना प्रभारियों ने अपनी अपनी टीम लेकर अलग-अलग बिंडल में जाकर दबीश दी हर एक फ्लैट और घर को खुलवाया गया इस दोरान पुलिस ने 30 से ज्यादा संदिक लोगों को गिरफतार किया इनमें जादातर लड़के लड़किया शामिल है हलाके पुलिस इसे सामाने चेकिंग बता रही है सेक्स रेकेट की कारवाई से मना कर रही है चापे मानी के दोरान पुलिस को तालपुरी कॉलिनी के अंदर कई गारिया लवारिस हालत में मिली कई गारियों में नमर प्लेट भी नहीं थे सभी गारियों को क्रेन से उठवा कर ठाना पह глаза गया गारी मालिकों को बुला कर पूस्तात की जाएगी ये पहली बार नहीं है जब तालपूरी कॉलनी में सेक्स रेकेट पकड़ाया है यहां एक दो साल पहले भी बड़े सेक्स रेकेट का भांडा फोर हुआ था इस समय भी कई लड़की लड़की यहां संदिक धालत में पकड़ाये थे खबर लिखे जाने तक पुलिस की कारवाही चल रही है